Hi guys, welcome to my new video. Welcome to our channel which is Amaira and meher videos. I hope जो मेरी videos देखते होंगे उन्हें पता होगा कि Amaira and meher both are my daughters. Amaira is seven plus and meher is two plus. तो आज की जो वीडियो हम बना रहे हैं वो बेसिकली बना रहे हैं किसके लिए? बच्चों की गलतियाँ निकालने के लिए, बच्चों के आदतें बताने के लिए, बच्चों की हैबिट्स बताने के लिए, बच्चों को कैसे इम्प्रूव करना है, बच्चों को कैसे करेक्ट करना है। नहीं, I am not here for that और for this. I am not here to tell you कि बच्चे को कैसे ठीक करो, बच्चे को कैसे सुधारो, बच्चों को ये चीज़ें अप्लाई करो। I am here to correct you as a parent, right? I am here to correct myself as a parent कि मैं क्या गलती कर रही हूँ और आप क्या गलती कर रहे हैं, right? So first of all मेरा एक स्टेटमेंट है, Amaira बेबी टीवी बंद कर दो, Amaira टीवी बंद कर दो। She is least bother, she is not interesting कि मम्मा बोल रही है बोलने दो। When I से Amaira TV off कर दो तो टीवी बंद हो जाता है, राइट? तो ये जो पैटर्न हमने उसको दिया है ना कि पहला प्यार then shout, right? ये पैटर्न हमने अपने बच्चों के अंदर उनके सबकॉन्शियस माइंड में दिया है, राइट? कि प्यार से कोई चीज़ हो रही है तो it's okay, when it comes to shout aggressiveness वो काम हो जाता है। तो हमें इस पैटर्न को ना चेंज करना पड़ेगा एज अ पेरेंट। हमारा बच्चा शाउट करता है, हमारा बच्चा शेयर नहीं करता, हमारा बच्चा फाइट करता है, कहाँ से आ रहा है ये सब? Not at all. YouTube से तो बिल्कुल नहीं आ रहा, टीवी से तो बिल्कुल नहीं आ रहा, ये आप ही के अंदर से है जो आपके बच्चे को मिल रहा है, जो आपके बच्चे को आप दे रहे हैं, राइट? तो आपको अपने अंदर चेंजेस लाने की ज़रूरत है। आपको ये नहीं कहना बेटा चलो टाइम हो गया, खेल लिया, अब चलो ऊपर चलते हैं, time's up, now we have to study. बच्चे का मन खेलने का है और आप उसको ऑन the बोल दोगे कि अब बंद करो, अब खेल पढ़ाई करते हैं। Do you really think आप एज एन अडल्ट मोबाइल देख रहे हैं, राइट? आप अपना मोबाइल बंद नहीं कर पाते टिल the time आपका वो एपिसोड या आपका वो सीरीज़ ख़त्म नहीं हो जाती, आप उस आपका मन नहीं भर जाता। तो how could you expect from your child कि आपका बच्चा भी आपकी बात सुने? उसका मन खेलने में है यार, आपको पढ़ाना है, राइट? तो दो तरीके हो सकते हैं, या तो आप बच्चे को डांट के फटकार के पिटाई लगा के बैठा दो और बच्चा पढ़ने बैठ जाएगा। स्टार्टिंग के इनिशियल वो थोड़ा टाइम रोएगा, उसका ध्यान नहीं होगा, वो पढ़ेगा तो बेमन पढ़ेगा। और एक सिचुएशन ये है कि बच्चा खेल रहा है, right? Let's take an example, आपको उसको कुछ ऐसी चीज़ करानी है, suppose my daughter is in second class, मुझे उसको एडिशन कराना है, तो मैं क्या करूँगी, कुछ भी कराने से पहले as a profession I am a teacher, तो मैं जानती हूँ कि अगर हमें कुछ भी बच्चों को कराना होता है we have to do orals with the child. So आपको भी वही करना है। बच्चा खेल रहा है, खेलने में ही आप कुछ creativity as a mother create करनी है, एज अ फादर क्रिएट करनी है कि अच्छा चलो, अच्छा चलो Amaira अब एक काम करते हैं कि अब टाइम तो यार हो गया थोड़ा लेट, तो let's wind up the toys and let's count them, let's add them कि I have two you know baskets, I have two pigeons, I have two parrot, something like that. और खेलते खेलते आपने बच्चे की बुक्स टॉयज़ अंदर रखे, उसको बैग रैक में वापस रखा। अरे Amaira चलो अब इतना कर लिया, चलो इसको नोटबुक में करके देखते हैं। बच्चे के माइंड में इंटरेस्ट डेवलप हो चुका है, उसको मज़ा आ रहा था वो एक्टिविटी करने में। ऑब्वियसली व्हेन द child वो इंटरेस्ट डेवलप हो गया तो उसको वो लिखने में, जब वो उसका वो बैठेगा करने के लिए तो उसका कॉन्सेंट्रेशन वहाँ पे होगा, उसका कॉन्सेंट्रेशन डाइवर्ट नहीं होगा कि मुझे भी खेलना था, मम्मा ने ज़बरदस्ती पढ़ा दिया, बैठा दिया। तो try to divert your child mind instead of force him और her. No need to shout, shouting is bad. प्यार से बोलो, प्यार का पैटर्न ही कंटिन्यू रखो। I know एग्रेस होता है, गुस्सा आता है, कंट्रोल नहीं किया जाता, बट अगर हम अपने ऊपर कंट्रोल करना सीखेंगे तभी तो हम अपने बच्चे को कंट्रोलिंग पावर सिखा पाएंगे, राइट? सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे दोस्तों तो please do share and subscribe to my YouTube channel which is Amaira and meher videos. Thank you, bye bye.